हौरर कॉम्मिनिटी का हिस्सा बनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को दबा दें लिटेस्ट अपडेट्स बाने तो हैलो दोस्तो आज मैं आपके लिए सौ मूवी का हिंदी एक्स्पिनेशन वीडियो ले के आया हूँ वीडियो शुरू करने से पहले है कि इंपोर्टन अनॉंस्मेंट के जिन्नों ने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इस चैनल को सब्सक्राइब करने क्योंकि सौ मूवी के सिरीज में टोटल आर्ट फिल्में हैं और एक शॉर्ट फिल्म है और मैं उन सभी फिल्मों का हिंदी एक्स्पिनेशन इस चैनल पर ना निवाना हूँ इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें आकि आप एक भी एक्स्पिनेशन वीडियो ना मिस करें साथ ही साथ अगर आपको किसी और मूवी का हिंदी एक्स्पिनेशन वीडियो चाहिए ता आप मुझे कमेंड में बता सकते हैं फिल्म आगे बढ़ती और हम लोग उन्हें नशे की हालत से जगते हुए देखते हैं जागने के बाद डॉक्टर लॉरेंस और एक दूसरे को कमरे के अपुजिट साइड में पाते हैं और उन दोनों के पैर को चेन से बांध कर एक पाइप से बांधा हुआ होता है और उनके बीच में एक लाश पढ़ी होती है जिसके एक हाथ में पिस्सल और दूसरे हाथ में एक रिकॉर्डर होता है फिल्म आगे बढ़ती है और हम देखते हैं कि एडम और लॉरेंस दोनों के पौकेट में एक टेप होता है और अगर वो दोनों ये टास्क पूरा नहीं कर पाया तो उन दोनों को इस बात्रूम में मरने के लिए छोड़ दिया जाएगा लॉरेंस को ये भी बताया जाता है कि अगर वो टास्क कंप्लीट नहीं कर पाएगा तो उसकी वाइफ ऐलिजन और उसकी बेटी डाइना को भी मार दिया जाएगा इंस्ट्रक्शन को फॉलो करके एडम और लॉरेंस एक एक आरी ढूल देते हैं और अगर उन्हें वहाँ से आज़ाद होना है तो इन्हें अपना पैर काट कर वहाँ से आज़ाद होना पड़ेगा उसी समय लॉरेंस एडम को ये बताता है कि मुझे लगता है हमें जिक्सॉप पकड़ कर लाए हमें यहाँ पर मारने के लिए जो एक सीरियल किलर है अपने ट्रैप्स में फसा कर लोगों को मानने के लिए काफी बतनाम दी है तब ही सीन चेंज होता है और हम देखते हैं लॉरेंस की पतनी एलिसन और उसकी बेटी डाइना को जिन्हें किसी ने अपने ही अपार्टम में बंदी बना कर रखा है लॉरेंस की पतनी और बेटी को भी उसी आदमी ने बंदी बनाया होता है जो उन्हें कैमरे के मदद से इंडस्ट्रियल बात्रूम में देख रहा होता है वो कैमरे एक शीशे के पीछे चुपा होता है इसके बाद लॉरेंस अपना वालेट देता है एडम को अपनी फैμिली की फोटो देखने के लिए एडम लॉरेंस की दिवी फोटो को देख रहा होता है पर उसे अंदर इक और फोटो मिलती है जिसके अंदर वो लॉरेंस के बेटी और पतनी को बंदी बने हुए देखता है जब Adam उस फोटो को पलट कर देखता है तो उसे उस फोटो के पीछे एक मैसेज लिखा मिलता है मैसेज में लिखा होता है कि इस कमरे में X Mark के साइन को ढूड़ो और कभी-कभी तुम आख्यों को बंद करके चीजों को जादे अच्छे से देख सकते हो एडम हिंट को फॉलो करता है और लॉरेंस से कहता है कि वो इस कमरे की लाइट बंद कर दे जैसे ही लॉरेंस इस कमरे की लाइट बंद करता है उसे दिवाल पर एक X Mark का साइन दिखता है लॉरेंस उस X Mark के साइन वाली दिवाल को तोड़ देता है दिवाल को तोड़ने पर उसे एक चोटा डबा मिलता है डबे को खुलने पर उसे अंदर एक बुलेट, दो सिग्रेट और एक सैलफ फोन मिलता है लेकिन उस सैलफोन में सिर्फ incoming calls ही allowed होते है लेकिन उसे डबे के अंदर एक और हिंट होती है कि जमीन पे जो आदमी मरा पड़ा है उसके खुन में जहर है। लॉरेंस को इसी खुन का यूज़ करके एडम को मारना है। तब ही एडम और लॉरेंस प्लान बनाते हैं कि वो जिक्सौ को बेखुफ बनाएंगे और सिर्फ एडम को मारने की एक्टिंग करेंगे। लाइट को कहे मताबिक एडम को जहर दे के मार दिया है। अब मुझे यहां से जाने दो और अपनी फैमली से मिलने दो। लेकिन जिक्सौ उनकी इस चाल को समझ जाता है। एडम जिस चेंज से बंधा होता है उसमें इलेक्ट्रिक शौक आता है। जिससे उनका प्लैन पुरी तरफ फ जब सब ओंदा से काया है कि इड़ंस इसके बाद ऑब एक फोटोग्राफर है और उसके पासा फूट लाूरेंस को कुछ फोटो्स इसके और Adam को बताता है कि यह Jeff ہے जो उसके हॉस्पिटल में सामान ले जाने का पाम करता है जैसे ही लॉरेंस उसलके को पहचानता है अब यह 6 बच जाता है और लॉरेंस अपने काम में फेल हो जाता है तो था कि Adam को 6 बजे से पहले मारने का जिसके बाद जेफ लॉरंस की बेटी और पतनी को मारने के लिए तयारी करता है अलेसन से कहता है कि वो अपने हस्बिन को कॉल करके कहे कि वो अपने टास्प में फेल हो चुका है और अब उसकी फैमिली को मार दिया जाएगा अगर एलिसन जेफ फे अटैक कर देती है लेकिन तब तक लॉरेंस को कॉल लग चुका होता है कॉल पे कुछ गंड शॉट की आवाज आती है और साथी साथ कुछ चिखने चिलाने की भी आवाज आती है इसकी वज़े से Lawrence को लगता है कि Jeff उसकी family को मारने वाला है Lawrence उन gunshot की वाद से बहुत डर जाता है अपने family को बचाने की आखरी उमीद में उस आरी से अपने पैर को काटने लगता है और gun से सीधा Adam को गोली मार देता है और वो जो Jeff था जो Lawrence की पतनी और बच्ची को मारने में नाकामयाब था वो भी उस bathroom में आ जाता है और वहाँ पे आकर वो Lawrence को मारने ही वाला होता है कि पीछे से Adam आके उस पे अटेक कर देता है उसको एक toilet slap से मार देता है जिसके बाद Adam और Lawrence को ये लगता है कि उन्होंने फेमस किलर जिक सौ को मार दिया है तो जिफ था तोने लगता है कि अब वो यहाँ से बचके निकल जाएंगे अभी Lawrence वहाँ से बचके निकल जाता है और वो एडम को बोलता है कि वो उसके लिए मदद लेकर आएगा नहीं है बलकि वो खुद जिक सौ के चंगर में फसा हुआ है और उसे लॉरेंस की फैमिली को मारने का काम दिया गया था लेकिन वो अपना काम नहीं कर पाया जिसकी वज़े से उसकी मौत हो गई और जेफ लॉरेंस की फैमिली को इसले मारना चाहता था क्योंकि उसकी बाडी में जहर था जिसे मिलाया था जिक सौ नहीं उसका एंडी डोर उसे तभी मिलता जब वो लॉरेंस की फैमिली को ख़दम कर देता लेकिन वो अपने टास्क में फैल हो चुगा था एडम ये सब सुन ही रहा होता है कि तभी बाजो में जो डेड बैन होता है शुरुआत से उस बाथरूम में था वो उटकर खड़ा हो जाता है और वो एडम को कहता है कि वही जिक सौ है नाकी जैफ और वो एडम को ये भी बताता है कि एडम अपने टास्क में फैल हो चुग गर्ज होते हैं इतना बोल के वो उस बात्रूम से बाहर जाने लगता है एडम उसे दया की भीक मंगने लगता है कि वो उसे छोड़ते लेकिन एंड में जिक्सो दर्वाज़ा बंग करते करते हैं एडम से बोलता है कि गेम ओवर और बस यहीं पर मुवी खतम हो जाती है इस अपनी ने ड्रग एडिक्ट के लिए एक क्लिनिक खोला लेकिन एक ड्रग एडिक्ट ने उसकी फैमली पर अटेक कर दिया जिसकी वज़े से उसके बच्चे की डेथ हो गई कुछ समय बाद उसकी पतनी की भी और जब वो इलाज करवाने के लिए डॉक्टर लॉरेंस के पास गया उसे पता चला कि उसे एक कैंसर है वो अपनी लाइफ से पूरी तरह हार चुका था उसने डिसाइट किया कि वो स्यूसाइट करेगा लेकिन कार में स्यूसाइट करने क जाता है उसके बाद से बाद से एपनी लाइफ को एप्रीशियट करने लगता है और चाहता है कि अन्ग से एक proposition बना उ तो आप मुझे बढ़े